हमारे सभी दर्शकों को सादर प्रणाम, जय श्री कृष्ण। आज मैं आपको दिसंबर 2022 इस महीने में सर्वश्रेष्ठ भूमि पूजन के मुहूर्त कौन से हैं इसके बारे में जानकारी दूंगा। वैसे आपको स्पष्ट कर दूं कि 1 दिसंबर से लेकर 10 दिसंबर के बीच में केवल दो मुहूर्त आपको मिलेंगे सर्वश्रेष्ठ। फिर इसके बाद खरमास भी लग जाएगा, एक महीने तक कोई शुभ कार्य नहीं होगा और जनवरी में भी भूमि पूजन का कोई भी शुभ मुहूर्त नहीं है। और फरवरी में यदि भूमि पूजन का कोई मुहूर्त मिलेगा तो वह भी मुश्किल से एक मुहूर्त मिलेगा। तो 10 दिसंबर के बाद फिर आपको दो महीने तक इंतज़ार करना पड़ेगा। फरवरी 2023 में ही फिर भूमि पूजन का सर्वश्रेष्ठ मुहूर्त मिलेगा। तो अधिक से अधिक लाभ उठाएं और दिसंबर में भूमि पूजन कर सकते हैं, अर्थात नया मकान इन मुहूर्तों में बनाना शुरू कर सकते हैं। इसके अलावा पुराना मकान है उसको रिपेयर करना है तब भी इन मुहूर्तों को ले सकते हैं, या पुराना मकान तोड़कर नया बनाना चाहते हैं तब भी इस मुहूर्त को ले सकते हैं। इसके अलावा यदि आप आपका जो मकान है एक मंजिल बनी हुई है, दूसरी मंजिल बनाना चाहते हैं तब भी इन दो मुहूर्तों को आप ले सकते हैं। लेकिन मैं यहाँ पर दोनों मुहूर्तों में तीन-तीन राशियों का नाम लूँगा। तो प्रत्येक मुहूर्त में तीन राशियाँ ऐसी होगी उनके लिए वह मुहूर्त शुभ नहीं रहेगा, इस बात को भी समझें। तो राशि अनुसार मुहूर्त बता रहा हूँ। मुहूर्त कितने बजे करना है, क्या तारीख है, कौन सा महीना है, क्या नक्षत्र है, क्या वार है, पूरी जानकारी आपको दूंगा। तो सबसे पहला मुहूर्त है दिनांक 2 दिसंबर 2022, मार्गशीर्ष मास, शुक्ल पक्ष, दशमी, शुक्रवार है, उत्तरा भाद्रपद नक्षत्र है। हालांकि उत्तरा भाद्रपद नक्षत्र पंचक का नक्षत्र कहलाता है। पंचक के बारे में पूर्व में मैं जानकारी दे चुका हूं कि पंचक से शुभ नक्षत्र कोई होते ही नहीं है। तो पंचक में भूमि पूजन, विवाह और समस्त शुभ कार्य किए जा सकते हैं, उसमें कोई दोष नहीं लगता है। ज्योतिष शास्त्र की ऐसी कोई भी पुस्तक नहीं है जिसमें यह लिखा हो कि शुभ कार्यों में पंचक नहीं लिए जाते हैं। तो पंचक तो सभी शुभ कार्यों में शुभ होते हैं, पंचक के नक्षत्र। तो दिनांक 2 दिसंबर 2022 को दो समय हैं, भूमि पूजन करने के दो समय हैं। भूमि पूजन की पूरी प्रक्रिया जानने के लिए भूमि पूजन में क्या करते हैं, कैसे भूमि पूजन किया जाता है, शिलान्यास भूमि में पांच पत्थर पूजन करके कहाँ से रखना शुरू करते हैं, नींव कहाँ रखते हैं, पूरी प्रक्रिया जानने के लिए इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में एक वीडियो मैं आपको भेज दूंगा, उसको अवश्य देखें, शिलान्यास वाला वीडियो, उसमें पूरी जानकारी आपको मिल जाएगी। और उसी के नीचे एक वीडियो और मैं आपको प्रेषित कर दूंगा, उस वीडियो को आप देखेंगे तो आपको यह पता लगेगा कि भूमि की खुदाई कहाँ से शुरू करनी है। तो ये जो दो मुहूर्त बता रहा हूँ, इन मुहूर्तों में भूमि में पांच पत्थर पूजन करके रखने हैं। नींव की खुदाई तो इन दिनों से पहले ही हो जानी चाहिए और किस कोण से खुदाई प्रारंभ करनी है उसकी जानकारी भी एक वीडियो के माध्यम से आप जान सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में उस वीडियो को अवश्य देखें। तो दो दिसंबर को सबसे पहला मुहूर्त है। सबसे पहला जो समय है धनु लग्न, सुबह आठ बीस से दस बीस के बीच में आप भूमि पूजन कर सकते हैं। पंडित जी आएंगे और पूजन करेंगे, पूरी प्रक्रिया चलेगी। तो लगभग एक घंटे की पूजन प्रक्रिया होती है और फिर इसी समय में, ये जो समय बता रहा हूँ, इसी समय में नींव रखनी है नए मकान की, या पुराना मकान तोड़कर नया करना चाहते हैं तब भी नींव उसमें रखना चाहते हैं तो रख सकते हैं। अब एक बात और ध्यान में रखें कि आप भारत में जैसे बिहार में रहते हैं या कलकत्ता में रहते हैं, मद्रास में हैं, दिल्ली में हैं, मुंबई में हैं, तो अलग-अलग स्थानों पर धनु लग्न में थोड़ा बहुत अंतर अवश्य आएगा। तो इस बात को भी ध्यान में रखें कि वहाँ जिस किसी ज्योतिषी या पंडित से मिलेंगे जो पूजा करेंगे तो उनसे धनु लग्न का सही समय जान लें। पाँच दस मिनट का इसमें फ़र्क आ सकता है। तो कुल मिलाकर आठ बीस से दस बीस के बीच में आप कर सकते हैं और यदि नौ बजे करते हैं तो तो फिर कोई समस्या वाली बात ही नहीं, बड़ा अंतर होगा तब भी निकल जाएगा। अगर आप सुबह नहीं कर पाते हैं आठ बीस से दस बीस के बीच में, तो इसी दिन दो दिसंबर के दिन अभिजीत मुहूर्त भी रहेगा दोपहर बारह पाँच से लेकर बारह पैंतालीस के बीच में। तो ये चालीस मिनट जो हैं, हालांकि पूजन की प्रक्रिया पहले ही शुरू कर दें, लेकिन बारह पाँच से बारह पैंतालीस के बीच में नींव रखना है आपको। तो पांच पत्थर जिनका पूजन करेंगे, नंदा, भद्रा, जया, रिक्ता, पूर्णा, उन पांच शिलाओं को इस समय में नींव में रखना है। अब यह मुहूर्त जो है किन राशि वालों के लिए अशुभ रहेगा, तो तीन ऐसी राशियां हैं उनके लिए यह मुहूर्त ठीक नहीं रहेगा। पहली राशि है मेष, दूसरी है सिंह राशि और तीसरी है धनु राशि। तो मेष, सिंह और धनु राशि वालों के लिए यह मुहूर्त शुभ नहीं रहेगा, इस बात को भी आप नोट कर लें। अन्य जो नौ राशियां हैं जिनका नाम नहीं लिया है उनके लिए यह मुहूर्त अति शुभ रहेगा। यहाँ राशि का संबंध आपकी कुंडली में जो चंद्र राशि है उससे है, तो इस बात को भी समझ लें कि जन्मपत्री में आपका क्या नाम है, क्या राशि पंडित जी ने निकाली है, उसी आधार पर यह मुहूर्त बता रहा हूँ और उसी आधार पर देखने भी चाहिए। फिर दूसरा मुहूर्त है दिनांक 9 दिसंबर 2022, पौष मास, कृष्ण पक्ष, प्रतिपदा, शुक्रवार है। इस दिन मृगशिरा नक्षत्र है।
तो इसमें भी दो समय रहेंगे। धनु लग्न प्रातः सात पचास से नौ पचास के बीच में। धनु लग्न की पड़ताल अच्छी तरह से कर लेवें। आप जिस शहर में रहते हैं वहाँ का पंचांग अवश्य देखें, वहाँ धनु लग्न में थोड़ा बहुत अंतर अवश्य आएगा। अभिजीत मुहूर्त में भी अंतर आएगा। दूसरा मुहूर्त है अभिजीत इसी दिन बारह दस से बारह पचास के बीच में, तो इस समय में भी आप नींव रख सकते हैं। तो दो समय हैं, 9 दिसंबर 2022 शुक्रवार के दिन भी दो समय हैं आपके पास। लेकिन यह मुहूर्त कर्क, वृश्चिक और मीन राशि वालों के लिए शुभ नहीं रहेगा। ये जो तीन राशि वाले जातक हैं, पति पत्नी पूजा में बैठेंगे एक साथ, लेकिन दोनों में से एक की भी राशि अगर अलग है तो किया जा सकता है, कोई समस्या वाली बात नहीं है। इस बात को भी आप समझ लें। जैसे कर्क, वृश्चिक, मीन राशि बता रहा हूँ 9 दिसंबर के दिन, लेकिन पति और पत्नी दोनों की राशि इस इन तीन राशियों में से ही है, चाहे दोनों की कर्क हो, चाहे एक की कर्क हो, एक की मीन हो, तो यहाँ पर यह मुहूर्त फिर शुभ नहीं रहेगा। दोनों में से एक की भी राशि अन्य है तब भी किया जा सकता है, कोई समस्या वाली बात नहीं है। और मान लीजिए आपका विवाह नहीं हुआ है तो आप यदि अकेले पूजा में बैठ रहे हैं तो बैठ सकते हैं, कोई समस्या वाली बात नहीं है। उसमें भी आपको यह ध्यान में रखना है कि आपकी राशि क्या है। अगर कर्क, वृश्चिक, मीन इनमें से कोई एक राशि ही होगी तो फिर स्थिति ठीक नहीं है। अन्य राशि है तो आप इस मुहूर्त को ले सकते हैं। और सबसे बड़ी बात, खुदाई कहाँ से शुरू करें? नया मकान बनाते हैं तो खुदाई का भी एक कोण होता है, वहीं से खुदाई प्रारंभ करनी होती है। तो यहाँ पर नीचे डिस्क्रिप्शन में, इसी वीडियो के नीचे आप डिस्क्रिप्शन में देखेंगे कि एक वीडियो मैंने ऊपर ही ऊपर ऐसा भी डाला है, उसमें खुदाई कहाँ से करें उसको अवश्य देखें। और खुदाई करने के बाद फिर पांच पत्थर पूजन करके कहाँ रखें, सबसे पहले शिलान्यास नींव रखना कहाँ से शुरू करें। जैसे नींव पूजन, भूमि पूजन, गृहारंभ, ये तीनों जो बातें हैं इनका एक ही मतलब है, कुल मिलाकर नया मकान बनाना, गृह आरंभ करना, नींव पूजन करना, भूमि पूजन करना एक ही बात है। तो यह वीडियो अधिक से अधिक शेयर करेंगे तो अन्य दर्शक भी लाभ ले सकेंगे। आपके जो मित्र हैं, रिश्तेदार हैं, वे भी भूमि पूजन करना चाहते हैं, नया मकान बनाना चाहते हैं, तो इस वीडियो को उन तक अवश्य पहुंचाएं। शेयर करेंगे तो वे भी घर बैठे ही लाभ उठाएंगे निशुल्क। और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, ताकि आने वाले समय में मैं आपको और भी महत्वपूर्ण जानकारियाँ समय-समय पर देता रहूँगा। नवंबर का मुहूर्त मैं बता चुका हूँ भूमि पूजन का, तो इससे पहले वाला वीडियो आप अवश्य देखें। इसके अलावा मैं दिसंबर के महीने में गृह प्रवेश कब कर सकते हैं उसकी जानकारी भी आने वाले समय में अवश्य दूंगा। तो वीडियो देखते रहें निरंतर और सब्सक्राइब चैनल को अवश्य करें। धन्यवाद। जय श्री कृष्ण।